दोस्तों, जब कचरा उठाने की गाड़ी आपके घर के सामने आ जाती है तो आप सारे काम छोड़ के घर का कचरा लेके बाहर गाड़ी में फेंक के आते हो। ठीक उसी तरह हम आज अपनी बहन को स्टेशन छोड़ने आए हैं। खबरदार अगर किसी ने हमारी बहन को कचरे के साथ कंपेयर किया तो। कचरे का स्टैंडर्ड हाई होता है। किसी ने कहा कि हमारी बहन को उठाने वाली गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर तीन पे आएगी, तो हम सब वहां आके इंतजार करने लगे। जिन्हें पता नहीं, बता दूं कि मेरी बहन घूमने जा रही है, वो भी पूरी अपने दोस्तों के साथ। नहीं, मुझे लिया ही नहीं इसने, मना कर दिया मेरे मुंह पे, नजरें चुरा रही है देखो मुझसे। इसको मैंने आज तक जहां भी गया सारे जगह साथ लिया, पर ये देखो ऐसे निभाता है कोई अपनी बहन होने का फर्ज। छी। दोस्तों, दिल पे पत्थर रख के ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अंदर ही अंदर बहुत दुख हो रहा था मुझे। इतना दुखी तो मैं अपने शादी के दिन भी नहीं था। मन तो कर रहा था इसी पटरी के ऊपर कूद के अपनी जान दे दूं, पर जैसे ही ट्रेन को अपने नजदीक आते देखा, हमने अपना प्लान कैंसिल कर दिया। अरे ये क्या, प्लेटफॉर्म तीन पे तो मालगाड़ी आ गई। मेरी बहन क्या मालगाड़ी में जाएगी? लगता है किसी ने उल्लू बना दिया। फिर अनाउंसमेंट होता है कि गाड़ी तीन नंबर प्लेटफॉर्म पे आने वाली है। ये देखो अभी तक नजरें चुरा रही है साली। मुझे लगा गाड़ी प्लेटफॉर्म पे आते ही बहुत जोर से हॉर्न बजाएगी, पर ये क्या, पहली बार किसी गाड़ी को तबला कीर्तन बजाते हुए एंटर करते हुए देखा। जैसे ही गाड़ी रुकती है, एज यूजुअल हम इंडियंस की आदत है, पहले कौन उतरेगा पहले कौन घुसेगा, इससे भगदड़ मच जाती है। इस बीच हम सब लाइन में खड़े रह के अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे कि अचानक मेरी नजर एक आंटी के ऊपर पड़ी। आंटी बड़ी घबराई हुई नजर आ रही थी। अरे आंटी क्या हुआ, कुछ प्रॉब्लम हुआ क्या?
बेटा मैं उतर आई, देखो मेरे पति अंदर फंस गए हैं।
अरे आंटी वो फंसे नहीं है, जानबूझ के नहीं उतर रहे हैं। अबे लड़की वहाँ पे रुमाल रख देना भाई।
अबे रिजर्वेशन हुआ है, किया है मैंने।
अरे बेटा ये इंडिया है, यहाँ रिजर्वेशन से कोई फर्क नहीं पड़ता। बिना टिकट वाले कुछ आएंगे, तेरे सीट में बैठेंगे पहले, फिर हाथ फैलाएंगे, फिर पैर फैलाएंगे, फिर पिछवाड़ा फैलाएंगे, फिर तुझे नीचे गिरा देंगे। फिर तू खुद अपने सीट के लिए उनको रिक्वेस्ट करते रहेगी कि थोड़ा जगह दो ना, थोड़ा जगह दो ना। क्योंकि आज पहली बार अपनी बहन मेरे बिना ट्रैवल कर रही है, तो मैंने उसकी सिक्योरिटी के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया। बहन के डिब्बे में जो टॉयलेट था वहां जाके मैंने जम के सुसु करके आ गया।
अरे पागल, तेरे मूतने से बहन की सिक्योरिटी का क्या लेना देना बे?
अरे क्योंकि जंगल में शेर भी हर जगह इस तरह पेशाब करते रहता है ताकि उसके गंध से कोई दुश्मन उसके एरिया में ना घुस पाए।
अबे पागल, वो शेर है, तू इंसान है। तू जहाँ पे मूत के जाएगा उसके ऊपर दस लोग और मूत के जाएंगे।
जैसे ही मैंने टॉयलेट करके बाहर निकला तो देखा गाड़ी तो चल पड़ी थी। फिर पता चला कि ये तो सामने वाली गाड़ी जा रही है। दोस्तों सच बताता हूँ, टट्टी निकलते निकलते रह गई। फाइनली गार्ड ने ग्रीन सिग्नल दे दिया। दोस्तों आखिरी मिनट तक मेरा दिल ये बोल रहा था कि मेरी बहन अभी तो बुला देगी, चल भाई तू भी चल हमारे साथ।
चल कट ले।
अरे ये क्या, ये तो मेरे मुंह पे लात मार के चली गई। भाई की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले। नहीं दोस्तों मुझे बिल्कुल भी दुख नहीं हो रहा है, बस अंदर से फूट फूट के रो रहा हूँ। बहन तो चली गई, चलो अब आप लोग भी निकल जाओ।